नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी, अकबर बीरबल की कहानी, पंडिक जी, शाम धलने को थी, सभी आगंतुक धीरे धीरे अपने घरों को लोटने लगे थे, तभी बीरबल ने देखा कि एक मोटा सा आदमी शर्माता हुआ चुकचाप एक कोने में खड़ा है, बीरबल उसके निकट आते हुए बोले, लगता है तुम कुछ कहना चाहते हो, बेही चक कह डालो जो कहना है, मुझे बताओ, तुम हारी क्या समस्या है, वह मोटा व्यक्ती से कुच आता हुआ बोला, मेरी समस्या यह है कि मैं पड़ा लिखा नहीं हूँ, मैंने तुम हिम्मत न हारो और परिश्रम करो, तुम में भी योग्यता है, बीरबल ने कहा, लेकिन ग्यान पाने में तो सालों लग जाएंगे, मोटे आदमी ने कहा, मैं इतना इंतजार नहीं कर सकता, मैं तो ये जानना चाहता हूँ कि क्या कोई ऐसा तरीका है कि चुटकी बजा प्रसिद्धी मिल जाए, प्रसिद्धी पाने का ऐसा आसान रास्ता तो कोई नहीं है, बीरबल बोले, यदि तुम वास्तप में योग्य और प्रसिद्ध कहलवाना चाहते हो, तो मेहनत तो करनी ही होगी, वह भी कुछ समय के लिए, ये सुनकर मोटा आदमी सोच में डूद प्रसिद्धी मिल जाए है, कल तुम बजार में जाकर खड़े हो जाना, मेरे भेजे आदमी वहां होंगे, जो तुम्हें पंदिक जी कहकर पुकारेंगे, वे बार बार जोर जोर से ऐसा कहेंगे, इससे दूसरे लोगों का ध्यान सोर जाएगा, वे भी तुम्हें पंदिक कहना शुरू कर देंगे, ऐसा होना स्वाभाविक भी है, लेकिन हमारा नातक तभी सफल होगा जब तुम गुस्सा दिखाते हुए उन पर पत्थर फेकने लगोगे या हाथ में लाठी लेकर उनको दोड़ाना होगा तुम्हें, लेकिन सतर क्रहना, गुस्से का सिर्फ में जाकर खड़ा हो गया, तभी बीरबल के भेजे आदमी वहाँ आ पहुँचे और टेज स्वर में कहने लगे, पंदित जी, पंदित जी, मोटे आदमी ने ये सुन अपनी लाठी उठाए और भाग पड़ा उन आदमियों के पीछे, जैसे सची में पिताई कर देगा, बी बड़ा मजेदार द्रिश्य उपस्थित हो गया था, मोटा आदमी लोगों के पीछे दौर रहा था और लोग, पंदित जी, पंदित जी, कहते हुए नाच गा कर चिल्ला रहे थे, अब मोटा आदमी पंदित जी के नाम से प्रसित हो गया, जब भी लोग उसे देखते तो पंदित जी कहकर ही संबोधित करते, अपनी और से तो लोग ये कहकर उसका मजा कुला आते थे कि वो उन पर पत्थर फेकेगा या लाठी लेकर उनके पीछे दौरेगा, लेकिन उन्हें क्या पता था कि मोटा तो चाहता ही यही था, वो प्रसित तो हुने ही लगा था, इसी वो सोचता था कि शायद लोग मुझे पागल समझते हैं, ये सोचकर वो इतना परेशान हो गया कि फिर से बीरबल के पास जा पहुँचा, वो बोला, मैं मातर पंदित जी कहलाना नहीं चाहता, वैसे मुझे स्वयम को पंदित का हलवाना पसंद है और कुछ समय तक ही सुनन मुझे अच्छा भी लगा, लेकिन अब मैं थक चुका हूँ, लोग मेरा सम्मान नहीं करते, वो तो मेरा मजा को लाते हैं, मोटे आदमी को वास्तविक्ता का आभास होने लगा था, मोटे आदमी को ये कहता देख बीरबल हसते हुए बोले, मैंने तो तुम से पहले ही कह द जब लोटो तो उन लोगों को नजर अंदाज कर देना जो तुम्हे पंदित जी कहकर पुकारें, एक अच्छे सभ्य व्यक्ती की तरह आचरन करना, शीग्र ही लोग समझ जाएंगे कि पंदित जी कहकर तुम्हारा उखास करने में कुछ नहीं रखा और वे ऐसा कहना छोड देंगे, मोटे आदमी ने बीरबल के निर्देश पर अमल किया, जब वह कुछ माह बाद दूसरे शहर से लोट कर आया तो लोगों ने उसे पंदित जी कहकर परेशान करना चाहा, लेकिन उसने कोई ध्यान न दिया, अब वह मोटा आदमी खुश था कि लोग उसे उसके अस बॉक्स में जरूर दे, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले ताकि आपको हमारे सारे अपटेट्स मिलते रहें